मंत्यप्रदेश की CM डॉक्टर मोहन यादव सोमवार को अपने मंत्रियों के साथ आयोध्या पहुँचे यहां उन्होंने राम मंदिर के दर्शन किये इस दोरान CM मोहन यादव और उनके सभी मंत्रियों का परिवार भी मौजूद रहा CM और उनकी पतनी ने भगवान राम के सामने धंडवत होकर प्रणाम किया भगवान राम लला के मंदिर में CM ने पूरी कैबिनेट के साथ राम धुन, श्री राम, जैराम, जैजे राम भी काई ऐसे लगा जीवन धन्य हो गया प्रभु राम का दर्सन ये कई जन्मों के पुन्य प्रताब का प्रसाद होता है और हाज हमने आयोद्या में आके भगवान राम के गरब-गरब बनने वाले निर्मान धीन मंदिर के अंदर भगवान के दर्सन किये दर्शन से पहले सीयम मुहन यादव ने ये भी कहा कि MP सरकार अयोध्या में धर्मशाला का निर्मान कराएगी इसके लिए उन्होंने उत्तर प्रदेश की मुठ्यमंत्री से चर्चा करने की बाद भी कही हमने चाहा है कि अगर यूपी सरकार हमको भूमी उपलब्द करा देगे तो हम धर्मसला बनाएंगे ताकि मद्वदेश के जो निवासी गणवा जाते हैं देवदर्शन करते हैं तो उनकी सुईधा का वो स्थान बन जाए ऐसी साथ भगवान अयुद्धिया में जो उनका जन साथ एक आस्वासन हम भी दे रहे हैं कि अगर कोई यूपी गवर्मेंट सहीत कोई भी सरकार अगर मद्वदेश के किसी भी धनस्ताल पर वो धर्मसला बनाती है घांड बनाती है जन सुविधाओं को डेवलेप करती है तो सरकार उनको भूमी उपलब्द कराईगे तो हमार चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दवाना ना भूले अगर आप फेस्बूक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आप हमारे वाटसेप चैनल बंसल नीउस को फॉलो कर हर दिन लाइव अपडेट्स भी पास सकते हैं